गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स और जैसा आपको मालूम है कि कल हमने profit and loss appropriation accounts complete किया था और हमने एग्जांपल नंबर दो किया था कपिल और सुनील का। तो जो पहला अकाउंट होता है profit and loss appropriation account होता है, आपने सभी ने देख लिया था, इसके जो भी प्रोफॉर्म है I hope आप सभी ने याद कर लिया होगा और आपको ये जो फॉर्मेट है profit and loss appropriation accounts का ये समझ में आ गया होगा। तो यदि आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम है तो एक बार आप इस वीडियो को दोबारा से देखिएगा profit and loss appropriation account को। और आज हम इससे थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं कि, कि जैसे कि हमको सवाल में दिया हुआ था कि आपको दो तरह से अकाउंट्स बनाना है। अब दो तरह से अकाउंट्स बनाना है तो दो पद्धतियाँ होती हैं। एक होती है आपकी परिवर्तनशील पद्धति, परिवर्तनशील पद्धति, परिवर्तनशील जो पद्धति होती है आपकी, है ना, इसको हम फ्लक्चुएटिंग कैपिटल मेथड भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं कि <clears throat> हम लिख देते हैं कि when capital is fluctuating, ठीक है। जब सवाल में आपको ये पूछा जाए कि आपको ये सवाल परिवर्तनशील पद्धति से भी करना है और यही सवाल आपको जो है स्थिर पद्धति से भी करना है, स्थिर पद्धति, स्थिर पद्धति को बोलते हैं हम when capital are fixed. Clear. तो जब भी हमको सवाल आता है profit and loss appropriation account का, वो हमसे दो पद्धतियों से अकाउंट्स बनाना आ, करता है कि आप दो पद्धतियों से अकाउंट्स बनाइए। सबसे पहली पद्धति होती है परिवर्तनशील पद्धति, व्हेन कैपिटल इज फ्लक्चुएटिंग, और दूसरी पद्धति होती है स्थिर पद्धति। तो हमें मालूम है कि जब भी हम परिवर्तनशील पद्धति से अकाउंट्स बनाते हैं, परिवर्तनशील पद्धति से दो प्रकार के अकाउंट्स बनते हैं। नंबर एक profit and loss appropriation account, और profit and loss appropriation accounts को हमने कल समझा था कि profit and loss appropriation account कैसे बनाया जाता है। और जो नंबर दूसरा अकाउंट है, जब नंबर दूसरा अकाउंट हमारा बनेगा partners capital account, partners capital account. तो जब भी हमको दोनों पद्धतियों से पूछा जाता है, हम सबसे पहले पहली पद्धति से अकाउंट्स बनाते हैं, जो कि पद्धति है आपकी फ्लक्चुएटिंग कैपिटल, परिवर्तनशील पद्धति। परिवर्तनशील पद्धति में दो प्रकार के खाते बनाए जाते हैं। पहला profit and loss appropriation account जो हम बना चुके हैं। अब हम दूसरा अकाउंट यहाँ समझेंगे कि profit and loss अप्रोप्रिएशन अकाउंट्स के बाद पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट हम कैसे बनाते हैं। तो देखिए हम पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट कैसे बनाएंगे, उसके लिए आपके सामने profit and loss appropriation account मैंने यहाँ पर, आ, बना हुआ रखा हुआ है और हमको कैसे बनाना है इसको देख लेते हैं। तो सबसे पहले तो यहाँ पर जो इसकी टू साइड होती है वो डेबिट साइड होती है और जो इसकी बाय साइड होती है वो क्रेडिट साइड होती है। क्लियर? ठीक है, यहाँ पर दो कॉलम्स होते हैं। पहला कॉलम होता है आपका पर्टिकुलर का, पर्टिकुलर, दूसरा आपका अमाउंट का कॉलम होता है और अमाउंट के उतने कॉलम होते हैं जितने पार्टनर होते हैं। तो हमारे पास दो पार्टनर थे, एक पार्टनर का नाम था हमारा सुनील, तो एक तो हमने सुनील का कॉलम बनाया अमाउंट का, और दूसरा था आपका कपिल, तो दूसरा आपका कपिल का कॉलम बना। यहाँ पर जो टू साइड होता है इसको टी ओ टू करके हम, अ, जो भी अमाउंट्स आएंगे उनको लिखेंगे और ये हमारा बाय साइड होता है और बाय साइड में भी उतने ही कॉलम होते हैं जितने टू साइड में होते हैं। तो पहला कॉलम हो जाएगा आपका पर्टिकुलर, दूसरा आपका अमाउंट के उतने कॉलम हो जाएंगे जितने आपके पार्टनर हैं। तो यहाँ हमने देखा कि हमारे पास दो पार्टनर हैं, पहले पार्टनर का नाम है आपका सुनील और दूसरा है आपका कपिल। क्लियर? तो ये बहुत ही बनाना आसान है इसको, पार्टनर्स कैपिटल्स को। और ये हम किसकी सहायता से बनाएंगे, ये हम profit and loss appropriation accounts की सहायता से बनाएंगे। तो चलिए सबसे पहले हम, अ, इसकी बाय साइड में देखते हैं कि बाय साइड में कितनी चीज़ें आती हैं। तो बाय साइड में जो इसकी, अ, आइटम्स लिखते हैं वो सिक्स प्लस वन यानी टोटल सेवन आइटम आते हैं। और यदि हम टू साइड की बात करते हैं तो टू प्लस वन यानी इसमें थ्री आइटम्स लिखाते हैं। अब आप सोचेंगे कि सेवन आइटम्स कहाँ से लिखेंगे, कैसे लिखेंगे, तो चलिए हम इसको स्टार्ट करते हैं, बहुत सरल है। ठीक है, तो हम इसकी बाय साइड को कंप्लीट करेंगे। तो इसकी बाय साइड में कौन-कौन सी चीज़ें आएंगी, इसके लिए हम दोबारा से यहाँ चलते हैं profit and loss appropriation account में, और यहाँ पर हमने जो टू में जितनी भी चीज़ें लिखी हुई हैं उन सभी चीज़ों को उठा के यहाँ से आपको एज it is bye में लेके आना है। यानी profit and loss appropriation account में आपकी जो टू साइड की आइटम्स होती हैं वो सभी कहाँ चली जाएंगी, बाय साइड में चली जाएंगी। पर कौन-कौन सी जाएंगी चलिए हम देखते हैं। टू इंटरेस्ट ऑन कैपिटल जाएगा, टू सैलरी टू पार्टनर जाएगा, बोनस टू पार्टनर जाएगा, कमीशन टू पार्टनर जाएगा, इंटरेस्ट ऑन लोन जाएगा, और एक चीज को हम यहाँ पर छोड़ देंगे वो है हमारा अदर्स expenses. Other expenses नहीं आएगा, नेट प्रॉफिट आ जाएगा आपका। क्लियर? फिर से देख लेते हैं। टू इंटरेस्ट ऑन कैपिटल यदि दिया हुआ है तो उसको ले लेंगे, सैलरी टू पार्टनर दी हुई है तो उसको ले लेंगे, बोनस टू पार्टनर दिया हुआ है उसे ले लेंगे, interest on commission to partner दिया है उसे ले लेंगे, इंटरेस्ट ऑन लोन दिया हुआ है उसे ले लेंगे, अदर एक्सपेंसेस को छोड़ देंगे और नेट प्रॉफिट को हम ले लेंगे। तो चलिए हम एक एक करके लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको दिया हुआ है इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल को हमने यहाँ पर लेके आए तो बाय में आ गया, तो टू की जगह बाय हो गया, तो by interest on capital, interest on capital आप देखेंगे सबसे पहला आपको दे रखा है पच्चीस सौ रुपया सुनील में दे रखा है और आपका कपिल में दो हज़ार का अमाउंट दिया हुआ है, हमने कपिल और सुनील में अमाउंट लिख दिया। दूसरा आपको यहाँ से उठा के यहाँ लाना है तो बाय में लेके आना है, क्या लेके आना है, सैलरी टू कपिल, चलिए इसको लिख देते हैं salary to Kapil, salary to Kapil कितनी है दस हजार, यानी सुनील में कुछ भी नहीं आएगा और कपिल में कितना आएगा, कपिल में आप लिखेंगे दस हजार। नेक्स्ट हम चलते हैं तो यहाँ पर दिया हुआ है आपको टू बोनस टू पार्टनर, कुछ भी नहीं दिया हुआ है, तो चलिए हम अपने समझने के लिए लिख लेते हैं कि इसको भी लिखना पड़ता है, पर कुछ भी नहीं है इसलिए हम इसको ब्लैंक कर देंगे। टू बोनस टू पार्टनर, अब बोनस टू पार्टनर था ही नहीं सवाल में इसलिए हमने इसको डैश कर दिया, आप चाहें तो लिख सकते हैं, आप चाहें तो नहीं लिख सकते हैं। नेक्स्ट दिया है कमीशन टू पार्टनर, इसको भी उठा के यहाँ लेके आएंगे, पर कमीशन टू पार्टनर भी कुछ भी नहीं दिया हुआ है, commission to partner, commission to partner भी नहीं दिया हुआ है इसलिए भी इसको हम ब्लैंक कर देंगे। नेक्स्ट हम आते हैं इंटरेस्ट ऑन लोन, तो देखिए इंटरेस्ट ऑन लोन भी कुछ नहीं दिया हुआ है, नहीं दिया है तो यहाँ पर आप कुछ नहीं लिखेंगे, बाय इंटरेस्ट ऑन लोन यदि दिया होता तो हम लिखते हैं, नहीं दिया है तो दोनों तरफ हमने डैश लगा दिया। अदर एक्सपेंसेस को मैंने बोला है आप छोड़ देंगे, यहाँ पर कुछ भी नहीं था तो इसको एज it is लिखेंगे भी नहीं। फिर यहाँ पर हमको नेट प्रॉफिट हुआ था, नेट प्रॉफिट में हमने लिखा था transfer to partners capital account, तो बिल्कुल इसको आ, हम पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट पे ले जाएंगे, टू में था तो बाय में चला जाएगा, तो यहाँ पर जाएगा बाय नेट प्रॉफिट। अब देखिए नेट प्रॉफिट जो आपका आया था सत्रह हजार और सत्रह हजार को आपने डिस्ट्रीब्यूट किया है सुनील में दस हजार दो सौ और कपिल में छः हजार आठ सौ लिख दीजिए, यहाँ लिख देंगे हम सुनील में दस हजार दो सौ और कपिल में लिख देंगे हम छः हजार आठ सौ रुपये। क्लियर, ये हम यहाँ पर लिख चुके हैं। तो देखते हैं हम कितने आइटम्स हमने लिख दिए, one two three four five six. तो देखिए छह आइटम यहाँ पर हो चुके हैं। क्लियर। और पर हमने यहाँ पर लिखा था कि प्लस वन एक आइटम और आता है, तो एक आइटम कौन सा आता है, तो देखिए एक आइटम जो आपको शुरू में लिखना है, मैंने यहाँ जगह छोड़ दी थी, बाय बैलेंस brought down. अब बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन में क्या लिखाता है, तो देखिए बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन में यहाँ पर इनकी कैपिटल लिखाती है। मैं आपको ब्रैकेट में कैपिटल लिख देता हूँ, आपको यहाँ पर कैपिटल लिखना है। तो हम देखते हैं सुनील और कपिल की कैपिटल कितनी थी। तो देखिए यदि हम सवाल पढ़ते हैं तो हम सवाल में दिया हुआ है कि सुनील की जो है पचास हजार की कैपिटल है और कपिल की जो है वो चालीस हजार रुपये की कैपिटल है। तो यहाँ पर हम एक आइटम बढ़ा दिया हमने। सबसे पहले उनकी कैपिटल किस नाम से लिखी, बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन के नाम से। और बाकी सारी चीज़ें कहाँ से लेके आए हैं, बाकी सारी चीज़ें हम profit and loss appropriation account के टू साइड से लेके आए हैं। केवल किसको छोड़ा है हमने, टू अदर एक्सपेंसेस को छोड़ दिया है, बाकी सभी को हम यहाँ पर ले आए हैं। अब यदि हम काउंट करेंगे तो one two three four five six seven, seven items हो गई, सेवन प्लस वन, क्लियर। चलिए अब यहाँ पर हमने लिखा था टू प्लस वन यानी थ्री आइटम। तो सबसे पहले यहाँ पर एक जो आइटम लिखा देते ही है, वो आइटम आएगा आपको ड्राइंग। क्या लिखेंगे हम, टू ड्राइंग। यदि सवाल में पार्टनर्स की कोई ड्राइंग दी है तो आपको लिखना पड़ेगी। तो इस सवाल में पार्टनर्स की जो ड्राइंग दे रखी थी कि सुनील की जो ड्राइंग थी वो थी आठ हज़ार रुपये और कपिल की जो ड्राइंग थी वो आपकी थी पंद्रह हज़ार रुपये। तो हमने यहाँ टू ड्राइंग लिख दिया। तो हमने लिखा था टू प्लस वन यानी थ्री, एक आइटम तो हो चुका है। अब दो आइटम कहाँ से लाएंगे, तो दो आइटम के लिए वापस से हम partners sorry profit and loss appropriation account में जाएंगे। अब इसके हम बाय साइड को देखेंगे। तो देखिए बाय साइड में आप कौन कौन सी चीज़ें लेंगे। आप सबसे पहले by balance CD brought down जो है यहीं छोड़ देंगे, क्योंकि बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन जिसमें हमने नेट प्रॉफिट लिखा था वो उसका काम profit and loss appropriation account के लिए था, इसलिए इसको नहीं लेंगे। बाकी टू जो आपने लिखा है बाय इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग इसको ले लेंगे, और यदि कोई नेट लॉस होता है तो इसको ले लेंगे। चूँकि इस सवाल में हमको नेट प्रॉफिट था, नेट लॉस नहीं दिया हुआ था, इसलिए यहाँ पर हमने इसको ब्लैंक किया हुआ है। यदि आपको नेट प्रॉफिट नहीं होता है, नेट लॉस होता है तो आपको उसको लिखना पड़ेगा। तो अब किसको ले लेंगे हम, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग को ले लेंगे। यहाँ से बाय से उठाया और हमने इसके टू में रखा to interest on drawing, to interest on drawing. अब इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग में इन दोनों की ड्राइंग दे रखी थी, सुनील की दे रखी थी दो सौ रुपया और कपिल की दे रखी थी तीन सौ रुपया। चलिए ये तो दो ही आइटम हुए। तीसरा आइटम, तो तीसरा आइटम मैंने बताया नेट लॉस लिखते हैं, पर नेट लॉस है नहीं, ठीक है, नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं, हम केवल यहाँ पर लिख देते हैं। कभी बाय the way आपको सवाल में आता है तो आप लिखेंगे टू नेट लॉस कुछ भी नहीं है, इसलिए इसको हमने छोड़ दिया। क्लियर? तो यदि हम यहाँ के आइटम गिनते हैं तो वन टू थ्री यानी टू प्लस वन थ्री हो गई, यानी यहाँ पर एक नया आइटम बना बढ़ा टू ड्राइंग, और बाय साइड में एक नया आइटम बढ़ता है बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन, यानी उनकी कैपिटल का ओपनिंग बैलेंस। क्लियर? चलिए अब हम आगे इस सवाल को बढ़ते हैं कि अब इस सवाल में क्या करेंगे। तो देखिए आपको क्या करना है, डेबिट और क्रेडिट साइड के दोनों तरफ का टोटल करना है। तो यदि हम कपिल का इस क्रेडिट साइड का टोटल करें, ठीक है, और कपिल की टू साइड का टोटल करते हैं सबसे पहले, तो यदि हम टोटल करते हैं तो देखिए कितना आएगा। देखिए यहाँ का टोटल देखते हैं, कपिल में यहाँ पर दिया हुआ है आपको चालीस हज़ार, फिर यहाँ पर दे रखा है आपको दो हज़ार, फिर यहाँ पर दे रखा है आपको दस हज़ार, फिर आपको दे रखा है छः हज़ार आठ सौ। तो टोटल यदि हम इसको काउंट करते हैं चालीस दस पचास पचास दो बावन बावन और छः अट्ठावन आठ सौ। तो यहाँ का टोटल आ रहा है अट्ठावन आठ सौ कपिल का क्रेडिट साइड का। अब इस इसको जोड़ते हैं कपिल का, हम टू साइड जोड़ते हैं तो पंद्रह और तीन सौ यानी पंद्रह हज़ार तीन सौ आ रहा है, यानी पंद्रह हज़ार तीन सौ यानी हमारा टू साइड का टोटल कम है, और इधर आ रहा है हमारा अट्ठावन आठ सौ यानी हमारा क्रेडिट साइड का टोटल ज़्यादा है। तो क्रेडिट साइड का टोटल ज़्यादा है तो सबसे पहले ज़्यादा साइड के टोटल को हम लिख देंगे अट्ठावन हज़ार आठ सौ, और यहाँ का जो टोटल आ रहा था वो आ रहा था केवल पंद्रह हज़ार तीन सौ, यानी कमी कहाँ आ रही है आपकी, टू साइड में आ रही है। यानी यदि यदि आपका क्रेडिट बड़ा होता है और आपका डेबिट छोटा होता है तो आपका जो बैलेंस होता है वो आपका टू साइड में आएगा। ठीक है, तो टू इसको या तो आप कैश के नाम से लिख सकते हैं या बैलेंस के नाम से लिख सकते हैं, टू बैलेंस और सीडी कैरेट डाउन। ठीक है, तो कहाँ पर पंद्रह हज़ार तीन सौ इधर का था, इधर का कम है और इधर का अट्ठावन आठ सौ है, तो अट्ठावन आठ सौ में से यदि आप पंद्रह तीन सौ को माइनस करते हैं तो आपका बचा जो बैलेंस आएगा वो आएगा तिरालीस हज़ार पाँच सौ। तिरालीस हज़ार पाँच सौ यदि आप लिखेंगे तो आपके इधर का भी टोटल बराबर हो जाएगा अट्ठावन हज़ार आठ सौ। क्लियर? तो ये आपका कंप्लीट हो गया टोटल। चलिए आगे बढ़ते हैं हम, आगे क्या बोल रखा है तो आगे बढ़ते हैं और आगे देखते हैं कि हमको क्या करना है। तो यहाँ पर हम सुनील के उसमें जाते हैं और देखते हैं कि जो सुनील है, सुनील का टोटल कितना आ रहा है। तो देखिए इधर सुनील का टोटल आ रहा है पचास हज़ार और इधर आ रहा है पच्चीस सौ और नीचे आ रहा है आपका नेट प्रॉफिट दस दो सौ, यानी डेफिनेटली आपका जो है इधर का टोटल बड़ा है। काउंट कर लेते हैं, पचास दस साठ बासठ बासठ हज़ार सात सौ टोटल आ रहा है यहाँ का बासठ हज़ार सात सौ, यानी आपका दोबारा से ये वाली साइड आपकी बड़ी आ रही है।
बाय साइड बड़ी है सुनील की, इधर की सुनील की टोटल करते हैं तो आठ हज़ार दो सौ, यानी आठ हज़ार दो सौ कम है, यानी आपका डेबिट साइड छोटा है और क्रेडिट साइड बड़ा है। तो बासठ दो सौ में से आप आठ हज़ार दो सौ को घटा दीजिए तो डेफिनेटली आपका जो बैलेंस आएगा वो दोबारा से टू साइड में आएगा। कितने की कमी पड़ रही है, तो यहाँ पर आपको जो कमी का अमाउंट आ रहा है वो आ रहा है चौपन हज़ार पाँच सौ रुपये। चौपन हज़ार पाँच सौ आठ हज़ार दो सौ में जोड़ेंगे तो आपका दोनों तरफ का टोटल बराबर आ जाएगा बासठ हज़ार सात सौ। बासठ हज़ार सात सौ आपका बराबर आ गया। आप नीचे डबल लाइन कर लीजिए, यानी ये आपका पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट कंप्लीट हो गया है, दोनों तरफ का कंप्लीट हो गया है आपका, यानी आपका टू साइड और आपका बाय साइड के टोटल का मिलान हो गया है। चलिए अब हम ये देखते हैं कि जो परिवर्तनशील पद्धति होती है उससे क्या हमने खाते बना लिए हैं। तो बिल्कुल हमने खाते बना लिए हैं। पहला खाता हमारा क्या था? पहला खाता आपका था profit and loss appropriation account और दूसरा था आपका पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं हम इसमें कि आपके दो अकाउंट कंप्लीट हो गए। तो जब आपकी जो पद्धति है, आपकी जो पद्धति है और आपकी पद्धति पहली कहती है कि यदि आपकी पद्धति परिवर्तनशील पद्धति होती है और परिवर्तनशील पद्धति दी होती है तो उसमें कौन-कौन से खाते बनाए जाते हैं, तो दो खाते बनाए जाते हैं। आपका पहला बनता है profit and loss appropriation account, दूसरा आपका बनता है पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट। क्लियर? तो देख लिया आपने कि ये जो अकाउंट है पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट हमने किसकी सहायता से बनाया, तो हमने profit and loss appropriation account की सहायता से बनाया। ठीक है, चलिए अब हम दूसरी पद्धति पे चलते हैं कि जब कोई स्थिर पद्धति दी होती है तो कितने प्रकार के खाते बनते हैं। तो जब भी हमको स्थिर पद्धति दी होती है हमें तीन प्रकार के खाते बनाना पड़ते हैं। सबसे पहला आपका बनेगा profit and loss appropriation account, दूसरा बनेगा पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट और तीसरा बनेगा पार्टनर्स करंट अकाउंट। तो चलिए हम उसको समझ लेते हैं कि वो हमको कैसे बनाना है। वो अभी हमको partners profit and loss appropriation account की मदद से ही हम बनाएंगे। तो चलिए हम देख लेते हैं कि कैसे बनेगा। तो यहाँ पर हम आते हैं कि जब हमारी जो पद्धति होती है वो स्थिर होती है, तो जब पद्धति स्थिर होती है तो हमें तीन प्रकार के खाते बनाना पड़ते हैं, profit and loss appropriation account, दूसरा बनेगा पार्टनर्स कैपिटल, तीसरा बनेगा पार्टनर्स करंट। तो हम यहाँ पर अकाउंट बना रहे हैं पार्टनर्स capital account. Partners capital account में कॉलम वही रहेंगे आपके जो पहले थे, पर्टिकुलर्स का कॉलम रहेगा और अमाउंट के उतने कॉलम होंगे जितने हमारे पार्टनर्स थे। तो देखिए यहाँ पर आपके पार्टनर्स थे सुनील और कपिल, यहाँ भी आपका पर्टिकुलर्स का कॉलम आएगा, यहाँ पर आपका अमाउंट का कॉलम आएगा और यहाँ भी आपका अमाउंट का कॉलम आएगा। ये हो गया आपका सुनील और ये हो गया आपका कपिल। तो चलिए अब ये पद्धति आपकी चेंज हो गई है। ये पद्धति कहती है स्थिर पद्धति में आपको पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट कैसे बनाना है। तो देखिए पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट बहुत सरल होता है, आपको कुछ नहीं करना है। इसकी भी शुरुआत आप बाय साइड से करेंगे और सबसे पहली चीज लिखेंगे आप by balance brought down. By balance brought down में क्या लिखेंगे? जी हाँ, आप इनकी ओपनिंग कैपिटल लिख दीजिएगा। ओपनिंग कैपिटल दी हुई थी पचास हजार रुपये, सुनील ने कैपिटल के लगाए थे और चालीस हजार रुपये आपके कपिल के कैपिटल के थे। बस आपको इस अकाउंट में केवल उनकी कैपिटल लिखना है। यहाँ पर यदि आप टोटल करेंगे तो इधर का टोटल है आपका पचास हजार और इधर का देखेंगे तो इधर का है आपका चालीस हजार। क्लियर? कुछ भी नहीं करना है, ऐसा कैसे बैलेंस निकाल दीजिए। टू में आ जाइए, टू बैलेंस सी डी। तो देखिए सुनील का यहाँ कुछ भी नहीं है और यहाँ पर है पचास हजार, तो यहाँ भी अमाउंट कितना आएगा, उसका बैलेंस कितना आएगा, पचास हजार आएगा। और कपिल का यहाँ कुछ भी नहीं है, जबकि आपका क्रेडिट साइड का चालीस हजार है, तो यहाँ पर भी अमाउंट कितना आएगा, चालीस हजार आएगा। तो ये केवल एक अमाउंट ही लिखाते हैं, लिखाया जाएगा। कब? जब आपकी पद्धति कौन सी दी हो, जब आपकी पद्धति स्थिर पद्धति से आपको सवाल करने के लिए बोला गया हो, तो आपका पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में केवल एक ही चीज आती है। क्लियर? तो I hope आपको पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट बनाना आ गया होगा। कौन सी, when the capital are fixed, यानी हमको फिक्स्ड कैपिटल से पूछा हो तो सबसे पहला खाता बनेगा profit and loss appropriation account, दूसरा बनेगा पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट। यदि आप पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में देखें तो देखिए यहाँ पर बहुत सारी चीजें आई थी परिवर्तनशील पूंजी की दशा में, जबकि स्थायी पूंजी की दशा में केवल उनकी कैपिटल लिखी है। चलिए अब हमको इसका दूसरा खाता बनाना है। ये पहले नंबर का खाता हो गया, ठीक है, और ये हो गया आपका दूसरे नंबर का खाता, और दोनों कंडीशन में profit and loss appropriation account तो पहले बनेगा ही बनेगा। चलिए अब हमको बनाना है पार्टनर्स करंट अकाउंट।
अब पार्टनर्स करंट अकाउंट कैसे बनाएंगे, तो देखिए ये भी सिंपल है। पहला कॉलम आपका पार्टिकुलर्स का हो गया, दूसरा अमाउंट आपका उतने अमाउंट के कॉलम हो गए जितने आपके पार्टनर थे, तो ये हो गया आपका सुनील और ये हो गया आपका कपिल। यहाँ भी आपका पहला कॉलम पार्टिकुलर्स का हो गया, देन आपका यहाँ पर हो गया अमाउंट के दो कॉलम हो गए, एक हो गया आपका सुनील और एक हो गया आपका कपिल। चलिए अब हम इसमें लिखेंगे क्या, तो देखिए हमको ये जो पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट है हम इसकी सहायता से बनाएंगे। हमने जब पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट बनाया था फ्लक्चुएटिंग से, तो उसमें उनकी कैपिटल के साथ साथ सारी चीज़ें लिखी थी। अब हमें क्या करना है कि हम कैपिटल तो अलग से लिख चुके हैं और कैपिटल हमने लिख दी थी। अब हम क्या करेंगे, कैपिटल को छोड़ के जितनी चीज़ें बची हैं उसको लिख देंगे। तो सबसे पहला आपका interest on capital, salary to partner, bonus to partner, commission to partner, interest on loan, और ये जो नेट प्रॉफिट तक की जो सारी चीज़ें हैं इन सभी को उठा के आप यहाँ पर ले आइए। तो सबसे पहले हम लिखेंगे यहाँ पर बाय इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। तो देखिए इंटरेस्ट ऑन कैपिटल आपको दे रखा है पच्चीस सौ रुपया सुनील का, और इसके बाद दो हज़ार रुपया आपको कपिल का दिया हुआ है। इसी तरह से हम आगे बढ़ते हैं तो सैलरी टू कपिल है, लिख देंगे सैलरी टू कपिल। चलिए सैलरी टू कपिल यानी सुनील में कुछ भी नहीं है, कपिल में कितना है दस हज़ार हमने लिख दिया। उसके बाद नेक्स्ट हम यदि आगे बढ़ेंगे तो फिर आपको दिया हुआ है बाय बोनस टू पार्टनर। तो बोनस टू पार्टनर में भी यहाँ पर आपको कुछ भी नहीं दिया हुआ है, इसलिए ब्लैंक कर देंगे। यहाँ पर हम आगे बढ़ते हैं टू कमीशन टू पार्टनर। तो देखिए कमीशन टू पार्टनर में हमें कुछ भी नहीं दिया है, इसलिए इसको भी हम ब्लैंक छोड़ देंगे। नेक्स्ट आगे हम बढ़ते हैं कि आपका by interest on loan, interest on loan भी आपको कुछ भी नहीं दिया हुआ है, इसलिए इसको भी छोड़ देंगे। और आपका जो नेट प्रॉफिट था लास्ट का, नेट प्रॉफिट देख लेते हैं कितना है। तो नेट प्रॉफिट आपका दिया हुआ है दस हज़ार दो सौ और इसका है छः हज़ार आठ सौ कपिल का। क्लियर? यानी कहने का मतलब हमने कैपिटल छोड़ के बाकी सारी चीज़ों को एज इट इज लिख दिया और कैपिटल को नए खाते में लिख दिया और कैपिटल का नया खाता बन गया। उसके बाद जितनी भी चीज़ें थीं वो सारी चीज़ें नए अकाउंट में उतार दी और उसको नाम दे दिया पार्टनर्स करंट अकाउंट। ठीक है, अब इसका टू साइड भी हम कंप्लीट कर लेते हैं। तो देखिए टू साइड में यहाँ पर यदि हम देखते हैं फ्लैक्चुएटिंग के हिसाब से तो हमने हमने यहाँ ड्राइंग लिखी थी, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग लिखी थी, नेट लॉस लिखा था, क्लियर। चलिए तो हम इन तीनों को भी लिख सक ले लेते हैं, ड्राइंग लिख लेते हैं, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग लिख लेते हैं और नेट लॉस लिख लेते हैं। केवल किस चीज़ को छोड़ना है, केवल आपको ये जो कैश जो बैलेंस आपने लिखा था इसको छोड़ेंगे, क्योंकि ये इस अकाउंट का बैलेंस था, इस अकाउंट में नहीं आएगा। तो ये जो कैश जो बैलेंस है इसको हम छोड़ देंगे और बाकी को लिख लेंगे इन तीनों को। तो हम सबसे पहले दे रखा है आपको टू ड्राइंग, तो ड्राइंग कितना दे रखा है देखिए आठ हज़ार, और यहाँ पर आपको दिया हुआ है पंद्रह हज़ार। देन सेकंड आपको दिया हुआ है to interest on drawing, to interest on drawing, interest on drawing कितना दिया हुआ है आपको, लिया हुआ है दो सौ रुपया, और कपिल का दे रखा है आपको तीन सौ रुपया। क्या इस सवाल में नेट लॉस था? नहीं था। इस सवाल में हमको नेट प्रॉफिट था, नेट लॉस नहीं था, इसलिए हमने डैश छोड़ दिया और कैश को हमको छोड़ना ही है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर इन दोनों के कॉलम बन गए, सुनील और कपिल, सुनील और कपिल। अब आपको क्या करना है, जैसा आपने पहले किया था, इन दोनों के कॉलम्स को जोड़ना है एक एक करके और उसका बैलेंस निकालना है, देखना है कि कम कम कहाँ पर आ रहा है। चलिए हम कपिल को जोड़ते हैं। ये कपिल का जो आपका क्रेडिट साइड है इसको जोड़ते हैं, कपिल का क्रेडिट साइड जोड़ते हैं। तो देखिए दस हज़ार दो, दस हज़ार, इधर दो हज़ार और छः हज़ार आठ सौ, तो कितना हो गया यहाँ का टोटल आ गया आपका अठारह हज़ार आठ सौ। तो अठारह हज़ार आठ सौ यहाँ का आ रहा है, जबकि आप कपिल का इधर जोड़ेंगे तो पंद्रह तीन सौ आ रहा है। यानी आपका जो डेबिट साइड है वो डेबिट साइड का टोटल कम है और क्रेडिट बड़ा है। तो क्रेडिट बड़ा है यानी यहाँ का टोटल आ रहा था आपका अठारह हज़ार आठ सौ, और जबकि यहाँ आ रहा है पंद्रह तीन सौ, तो अठारह आठ सौ में से पंद्रह तीन सौ को आप घटा दीजिए तो बैलेंस डेफिनेटली इधर आएगा। तो बैलेंस जो आपका आएगा वो बैलेंस आएगा आपका पैंतीस सौ रुपया। तो पैंतीस सौ रुपये को आप यहाँ पर या तो कैश का नाम दे दीजिए या आप इसको बैलेंस लिख दीजिए, टू बैलेंस सीडी लिख दीजिए। अब पंद्रह तीन सौ में से पैंतीस सौ रुपये जोड़ेंगे तो दोनों तरफ का टोटल कपिल का बराबर आ गया अठारह हज़ार आठ सौ, अठारह हज़ार आठ सौ। तो ये हमने एक कंप्लीट कर ली प्रोफाइल। देन हम सेकंड पे आते हैं, तो यहाँ पर सुनील का लिख रखा है, तो सुनील का क्रेडिट साइड जोड़ते हैं दस हज़ार दो सौ और पच्चीस सौ, कितना हो गया बारह हज़ार सात सौ। और यदि हम इधर का देखते हैं तो इधर का आ रहा है आठ हज़ार दो सौ, यानी डेफिनेटली हमारी क्रेडिट साइड बड़ी है तो क्रेडिट साइड का टोटल लिख देते हैं हम। यहाँ पर आ रहा है हमारा बारह हज़ार सात सौ। तो बारह हज़ार सात सौ क्रेडिट साइड बड़ी है आपकी और बड़ी साइड में से आपने छोटी साइड घटा देते हैं आठ हज़ार दो सौ, तो आपका बैलेंस आ जाएगा यहाँ पर चार हज़ार पाँच सौ। तो चार हज़ार पाँच सौ जब हम जोड़ेंगे तो दोनों तरफ का टोटल आ जाएगा आपका बारह हज़ार सात सौ। तो बारह हज़ार सात सौ हमने लिख दिया, ठीक है। और ये हमारा कैश का नया बैलेंस हो गया। पर कौन सी पद्धति से? जब आपकी पद्धति स्थिर दी होती है तो हम तीन प्रकार के खाते बनते हैं। तीन प्रकार के खातों में पहला तो profit and loss appropriation account बनेगा, दूसरा आपका पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट आएगा, पर उसमें केवल एक ही मद आती है, बाकी सारी मदों को हम दूसरे अकाउंट में लिख देते हैं। किसको छोड़ के? कैश बैलेंस को छोड़ के नया बैलेंस आता है और हम उसका नाम क्या दे देते हैं? Partners current account. क्लियर? तो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हमने ये समझा कि जब भी हमको Profit And Loss Account बनाने के लिए आएगा और यदि हमको किसी भी पद्धति से सवाल पूछ ले तो हम सबसे पहले परिवर्तनशील पद्धति से सवाल को सॉल्व करते हैं। परिवर्तनशील पद्धति में आपने देखा है कि सबसे पहले हम Profit And Loss Appropriation Account बनाएंगे और पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट बनाएंगे। क्लियर? उसके बाद हम दूसरी पद्धति लेंगे। जब हमारी पद्धति स्थिर होती है तो स्थिर पद्धति में तीन प्रकार के खाते बनते हैं। पहला Profit And Loss Appropriation Account, दूसरा पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट और तीसरा पार्टनर्स करंट अकाउंट। यानी हमने ये सीखा कि चाहे पद्धति दोनों दी हो पर जो एक अकाउंट है Profit And Loss Appropriation Account वो दोनों में बनेगा, क्योंकि इसी के आधार पर हमने पार्टनर्स कैपिटल बनाया और इसी के आधार पर हमने पार्टनर्स कैपिटल और पार्टनर्स करंट अकाउंट बनाया। यानी मेन जो है आपका Profit And Loss Appropriation Account होता है। यदि आपको ये समझ में आ गया तो आप इन दोनों को आसानी से बना सकते हैं। तो क्लियर? तो इस वीडियो में इतना ही और I hope कि आपको ये इलस्ट्रेशन, ये एग्जाम्पल समझ, समझ में आया होगा। और यदि नहीं आया है तो आप इस वीडियो को दो या तीन बार देख लीजिए और इससे रिलेटेड जो भी आपको सवाल दे रखे हैं, example number two, example number three, question number first, question number second, then question number third, ये सब इसी पे आधारित क्वेश्चंस हैं। जब आपको दो पद्धति दे दी होती है और दोनों पद्धतियों से आपको सवाल करना पड़ता है। तो I hope ये वीडियो आपको आ, समझ में आया होगा। यदि आपको नहीं समझ में आया है तो आप ये वीडियो और दो से तीन बार आप रिपीट करके देख लीजिएगा, आपके सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे। तो इस वीडियो में इतना ही और इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। बाकी आपसे नेक्स्ट वीडियो में फिर मुलाकात होगी। Thank you very much. Thanks.